दोस्तों नमस्कार। इस वीडियो में हम बोर्ड परीक्षा 2024 के लिए कक्षा 10 न्यू पैटर्न पर आधारित प्रश्न पत्र को सॉल्यूशन के साथ देखेंगे। अगर आप बोर्ड परीक्षा 2024 में हिंदी में 70 में 70 अंक प्राप्त करना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिए। सेम ऐसा ही पेपर आपके बोर्ड एग्जाम्स में आएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। समय तीन घंटे पंद्रह मिनट, पूर्णांक सत्तर अंक का। निर्देश देख लीजिए। प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है। यह जो तीन घंटे पंद्रह मिनट का समय मिलता है, इसमें पंद्रह मिनट प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए दिया जाता है। दूसरा निर्देश, प्रश्न पत्र दो खंड अ तथा खंड ब में विभाजित हैं, यानी पेपर दो भागों में बटा रहेगा, अ और ब। तीसरा देखिए, प्रश्न पत्र के खंड अ में बहुविकल्पीय प्रश्न है, जिसमें सही विकल्प का चयन करके ओ एम आर सीट पर नीले अथवा काले बाल पॉइंट पेन से सही विकल्प वाले गोले को पूर्ण रूप से काला करें। कहने का मतलब, जो प्रश्न पत्र का खंड अ हो उसमें खंड अ में कुल 20 बहुविकल्पी प्रश्न पूछा जाएगा। प्रत्येक प्रश्न एक नंबर का होगा। इस तरह से 20 बहुविकल्पीय प्रश्न 20 अंक का आएगा और इसका उत्तर आपको जो ओ एम आर पत्रक मिलेगा उसमें नीला या काला पेन से सही गोले को घेरा करके उत्तर देना होगा। चौथा देखिए, खंड अ में बहुविकल्पीय प्रश्न हेतु प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक निर्धारित है, ये मैंने आपको बता दिया। फिर ओ एम आर सीट पर उत्तर अंकित किए जाने के पश्चात उसे काटे नहीं तथा इरेजर एवं वाइटनर आदि का प्रयोग न करें। देखिए दोस्तों, यहाँ लिखा हुआ है साफ-साफ कि जो आपको ओ एम आर सीट दिया जाएगा उसमें अगर आपने एक बार गोला कर दिया तो उसमें आप दोबारा रबड़ या वाइटनर का प्रयोग नहीं कर सकते। प्रत्येक प्रश्न के सम्मुख उनके निर्धारित अंक दिए गए हैं। तो चलिए सबसे पहले हम खंड अ बहुविकल्पीय प्रश्न देखेंगे। सभी प्रश्न दोस्तों अति महत्वपूर्ण है, ध्यान से देखिएगा। प्रश्न एक, बाबू गुलाब राय किस युग के लेखक हैं? तो दोस्तों इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, बाबू गुलाब राय द्विवेदी युग के लेखक हैं, याद रखिएगा। प्रश्न दूसरा, चिंतामणि किस विधा की रचना है? तो दोस्तों चिंतामणि आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा लिखा गया निबंध विधा की रचना है, याद रखेंगे। प्रश्न तीन, गबन किसकी रचना है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो दोस्तों गबन मुंशी प्रेमचंद की रचना है।
चौथा देखिए, शुक्ल युग की समयावधि है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों सन 1900 से 1938 तक का समय, जिसको हम छायावादी युग भी कहते हैं, यही शुक्ल युग की समय सीमा है। प्रश्न पाँच, नीड़ का निर्माण फिर किस विधा की रचना है? तो दोस्तों नीड़ का निर्माण फिर आपका आत्मकथा विधा की रचना है और इसके रचनाकार हरिवंश राय बच्चन जी हैं। प्रिय प्रवास किस युग की रचना है? तो दोस्तों प्रिय प्रवास आपका द्विवेदी युग की रचना है, इसके रचनाकार हरिऔध जी हैं। प्रिय प्रवास द्विवेदी युग। प्रश्न सात, मधुशाला किसकी रचना है? तो दोस्तों मधुशाला, मधुबाला यह सब रचनाएं हरिवंश राय बच्चन जी की है, तो ऑप्शन सी यहाँ पर सही होता है। प्रश्न आठ, भारत भारती किसकी रचना है? तो दोस्तों भारत भारती राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त जी की रचना है। आधुनिक काल कब से कब तक है? आधुनिक काल कब से कब तक माना जाता है? तो दोस्तों 1843 से लेकर वर्तमान तक यानी आज तक का समय आपका आधुनिक काल कहलाता है। तो सही उत्तर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन ए, सन 1843 से अब तक आधुनिक काल है। प्रश्न दस दोस्तों, मतीराम किस युग के कवि हैं? तो दोस्तों मतीराम रीति काल के कवि हैं, नोट कर लीजिएगा। हास्य रस का स्थायी भाव है, सिंपल सा प्रश्न है दोस्तों, हास्य रस का स्थायी भाव हास्य होता है। प्रश्न बारह देखिए, सोहत ओढ़े पितु पट श्याम सलोने गात, मनो नीलमणि शैल पर आतप परयो प्रभात। तो देखिए दोस्तों उपयुक्त पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? तो मैंने आपको बताया था कि जहाँ पर मनो, मानो, जानो, जन्हो, मन्हो आदि वाचक शब्द आ जाए वहाँ पर आपका उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। तो यहाँ पर देखिए मनो यानी मानना, यहाँ पर कौन सा अलंकार हो जाएगा? उत्प्रेक्षा अलंकार। प्रश्न तेरह देखिए, रोला छंद में कुल कितने चरण होते हैं? तो दोस्तों रोला एक सममात्रिक छंद है, इसमें चार चरण होते हैं। कोई भी छंद हो कम से कम चार चरण अवश्य होते हैं। प्रश्न चौदह देखिए, आकर्षण शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग किया गया है? आकर्षण दोस्तों मूल शब्द है कर्षण और इसमें आ उपसर्ग लगकर आकर्षण बना है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, प्रत्यय के कितने भेद होते हैं? तो दोस्तों प्रत्यय के दो भेद होते हैं, कृत्य प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। तो ऑप्शन ए सही हो जाता है। प्रश्न सोलह देखिए, पीताम्बर में कौन सा समास है? पीताम्बर पीला है जो अंबर यानी वस्त्र। तो दोस्तों यहाँ पर आपका हो जाएगा कर्मधारय समास, क्योंकि यहाँ पर एक शब्द विशेषण है पित्त और दूसरा सब दूसरा पद अंबर विशेष है। तो जहाँ पर एक पद विशेषण और एक विशेष मिल जाए वहाँ पर आपका कर्मधारय समास होता है। प्रश्न सत्रह, आंसू का तत्सम रूप है। तो दोस्तों तत्सम यानी संस्कृत, आंसू का संस्कृत रूप क्या होगा? सिंपल सी बात है, ऑप्शन ए अश्रु, आंसू का तत्सम अश्रु। यण संधि का सूत्र है। तो दोस्तों यण संधि का जो सूत्र होता है इको यणची, याद रखिएगा। प्रश्न उन्नीस देखिए, फलस्य शब्द का वचन एवं विभक्ति है। फलस्य, तो दोस्तों फलस्य आपका षष्ठी विभक्ति एक वचन है, याद रखिएगा, षष्ठी विभक्ति एक वचन। अब अपठत धातु का वचन एवं पुरुष है, बीसवां प्रश्न, अपठत धातु का वचन एवं पुरुष है। दोस्तों अपठत, अपठताम, अपठन, यह आपका प्रथम पुरुष एक वचन होता है। तो इस तरह से यह बीस अंक के बहुविकल्पीय प्रश्न पूरे होते हैं। अब दोस्तों खंड ब में आपका वर्णनात्मक प्रश्न है और इसका उत्तर आपको उत्तर पुस्तिका में लिखना है, यानी कॉपी में। तो सबसे पहले हम प्रश्न देखते हैं खंड ब का पहला। यह प्रश्न कुल छह अंक का है। निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों का उत्तर दीजिए। गद्यांश दिया है, इस पर आधारित तीन प्रश्न हैं, तीनों प्रश्न दो अंक के हैं। इस प्रकार दो तिहाई छह अंक का प्रश्न यह बनता है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, गद्यांश को ध्यान से पढ़ेंगे। यह कोई बात नहीं है कि एक स्वभाव और रुचि के लोगों में ही मित्रता हो सकती है। समाज में विभिन्नता देखकर लोग एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं। जो गुण हम में नहीं है, हम चाहते हैं कि कोई ऐसा मित्र मिल जाए जिसमें वे गुण हो। चिंताशील मनुष्य प्रफुल्लित चित्त का साथ ढूंढता है, निर्बल बलि का, धीर उत्साही का, उच्च आकांक्षा वाला चंद्रगुप्त युक्ति और उपाय के लिए चाणक्य का मुंह ताकता था। नीति विशारद अकबर मन बहलाने के लिए बीरबल की ओर देखता था। तो सबसे पहला प्रश्न दोस्तों दो अंक का, उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। तो देखिए आप संदर्भ इस प्रकार लिखेंगे कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्य खंड से, यह किस पाठ से है दोस्तों, याद आया कुछ? मित्रता पाठ से है, तो मित्रता नामक पाठ से लिया गया है।
और इसके लेखक कौन है दोस्तों? आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो सिंपल सा लिखेंगे कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्य खंड से मित्रता नामक निबंध से या पाठ से लिया गया है और इसके लेखक आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं। तो आपको एग्जामिनर खटाक से दो अंक दे देगा। दूसरा प्रश्न देखिए, गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। देखिए, इसको याद नहीं करना है, बस आप गद्यांश को पढ़ेंगे और अपनी भाषा शैली में लिख देंगे अपनी बुद्धि के अनुसार। जैसे देखते हैं, यह कोई बात नहीं है कि एक स्वभाव और रुचि के लोगों में ही मित्रता हो सकती है। समाज में विभिन्नता देखकर लोग एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं। तो इसी बात को घुमा फिरा कर इस प्रकार आप लिख दीजिए कि प्रस्तुत रेखांकित अंश में लेखक कहते हैं कि सच्ची मित्रता के लिए यह आवश्यक नहीं है कि दो मित्र एक जैसे कार्य करते हों, उनकी रुचियां एक जैसी हों, उनकी आदत और आचरण एक जैसा हो। भिन्न भिन्न आचरण, प्रकृति और स्वभाव वाले लोगों में भी मित्रता हो सकती है। उसके लिए सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि उनमें आपसी सहानुभूति और तालमेल की भावना होनी चाहिए। इस प्रकार लिख दीजिए। तीसरा देखिए, लेखक के अनुसार समाज में विभिन्नता देखकर लोग एक दूसरे की ओर क्यों आकर्षित होते हैं। तो यहाँ पढ़िए, जो गुण हम में नहीं है, हम चाहते हैं कि कोई ऐसा मित्र मिल जाए जिसमें वे गुण हो। तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं, लेखक के अनुसार समाज में विभिन्नता देखकर लोग दूसरे की ओर इसलिए आकर्षित होती है, आकर्षित होते हैं कि जो गुण उनके अंदर नहीं है वह गुण उनके मित्र के अंदर मिल जाए। इस प्रकार पूरा करेंगे। अथवा करके है, दोनों में से कोई एक करना है, इसे भी देख लेते हैं। इससे आपका एक तरह से रिवीजन भी हो जाएगा कि हे भगवान, तब के लिए, विपद के लिए इतना आयोजन, परम पिता की इच्छा के विरुद्ध इतना साहस, पिताजी क्या भीख न मिलेगी, क्या कोई हिंदू भूपृष्ठ पर न बचा रह जाएगा जो ब्राह्मण को दो मुट्ठी अन्न दे सके। यह असंभव है, फेर दीजिए पिताजी, मैं कांप रही हूँ, इसकी चमक आंखों को अंधा बना रही है। तो दोस्तों, आपको याद आया यह गद्यांश कहाँ से है? यह ममता कहानी से है और लेखक कौन है? जयशंकर प्रसाद। तो देखिए, उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के गद्य खंड से ममता नामक कहानी से लिया गया है और इसके लेखक जयशंकर प्रसाद जी हैं। दूसरा प्रश्न, गद्यांश की रेखांकित अंश का भाव स्पष्ट कीजिए। हे भगवान, तब के लिए, विपद के लिए इतना आयोजन, परम पिता की इच्छा के विरुद्ध इतना साहस, पिताजी क्या भीख न मिलेगी, क्या कोई हिंदू भूपृष्ठ पर न बचा रह जाएगा जो ब्राह्मण को दो मुट्ठी अन्न दे सके। तो दोस्तों, इसमें आप कहानी जब पढ़े होंगे तो आपको याद होगा कुछ, तो आप ऐसे लिख सकते हैं इस रेखांकित अंश की व्याख्या घुमा फिरा कर कि हे भगवान तब के लिए विपत के लिए इतना आयोजन, कि ममता एक साथ इतने सारे स्वर्ण आभूषणों को देखकर चकित हो जाती है और अपने पिता से कहती है, हे भगवान, आप आने वाले विपत्ति के लिए पहले से इतनी तैयारी कर रहे हैं, क्या ईश्वर की इच्छा के विरुद्ध इतनी तैयारी करना सही है, इतना आयोजन सही है? पिताजी, अगर ईश्वर ने हमारे भाग्य में मुसीबत लिखा है तो उसे झेलना ही पड़ेगा, इसलिए यह आप, यह साला स्वर्ण आप लौटा दीजिए। पिताजी, हम लोग ब्राह्मण हैं, क्या कोई हिंदू इस भूमि पर, इस पृथ्वी पर नहीं जीवित रहेगा जो हम ब्राह्मणों को पेट भरने के लिए दो मुट्ठी अनाज दे सके। ऐसे घुमा फिरा कर लिख दीजिए। देखिए, आप लिख दीजिए, आपको अंक पूरा मिलेगा, इसका कोई निश्चित उत्तर नहीं होता। मैंने बताया हर बच्चे अपने अपने अनुसार लिखते हैं और यहाँ से कोई अंक नहीं कटता। तीसरा देखिए, ममता द्वारा किस कार्य को ईश्वर की इच्छा के विरुद्ध बताया गया? तो ममता के द्वारा आने वाले विपत्ति से बचने के लिए आयोजन को यानी तैयारी को ईश्वर की इच्छा के विरुद्ध बताया गया है। अब दोस्तों प्रश्न दूसरा देखिए, दिए गए पद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों का उत्तर दीजिए। यह भी प्रश्न दो अंक का है, तीन दूना छः अंक का पूरा प्रश्न है। तो सबसे पहले हम पद्यांश पढ़ते हैं कि चरण कमल बंदो हरिराई, जाकी कृपा पंगु गिरी लंघे, अंधे को सब कछु दर्शाई, बहिरो सुने गुंग पुनि बोले, रंग चले सिर छत्र धराई, सूरदास स्वामी करुणा में बार बार बंदो तिहि पाई। उपयुक्त पद्यांश का संदर्भ लिखिए। तो दोस्तों यह किस पाठ से है, आपको कुछ याद आया? पद पाठ से है। और इसके कवि कौन है पद के? सूरदास जी। तो आप लिखेंगे प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के काव्य खंड से पद नामक शीर्षक से लिया गया है और इसके कवि सूरदास जी हैं। तो इस तरह आपको दो नंबर मिल जाएगा। फिर दूसरा रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो बहिरो सुने गुंग पुनि बोले, रंग चले सिर छत्र धराई। तो आप लिखेंगे प्रस्तुत रेखांकित अंश में सूरदास जी कहते हैं कि ईश्वर की कृपा से बहरा सुनने लगता है, गूंगा फिर से बोलने लगता है और रंक भी दरिद्र भी राजा की भांति सिर पर छत्र धारण कर लेता है। तीसरा प्रश्न दोस्तों, उपयुक्त पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? तो सिंपल सा बात, इसको आप देख लीजिए बार बार एक ही शब्द दो बार आया है लेकिन अर्थ समान है, तो इसलिए इसमें पुनरुक्ति अलंकार है। तो लिख दीजिए आप उपयुक्त पंक्तियों में पुनरुक्ति अलंकार है। अथवा करके देखिए, सुनी सुंदर बैन सुधारस साने, स्यानी है जानकी जानी भली। तिरछे करी नैन तिन्हे, समझाई कछु मुस्काई चली। तुलसी तेहि अवसर सोही रावे, अवलोकती लोचन लाहु अली। अनुराग तड़ाग में भानु उदय, बिकसी मनु मंजुल कंज कली। तो दोस्तों यह किस पाठ से है? वन पथ पर। किस पाठ से? वन पथ पर शीर्षक का नाम है। और कवि कौन है दोस्तों? तुलसीदास। तो आप इसका सबसे पहले संदर्भ लिखना है तो लिखेंगे प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के काव्य खंड से वन पथ पर नामक शीर्षक से लिया गया है और इसके कवि तुलसीदास जी हैं। फिर रेखांकित अंश की व्याख्या, अनुराग तड़ाग में भानु उदय बिकसु मनु मंजुल कंज कली। अगर आपने पढ़ा होगा तो इसका मतलब होगा कि प्रेम रूपी तालाब में सूर्य रूपी श्री राम का उदय हो गया और सुंदर कमल की कलियां खिल गई। तीसरा प्रश्न देखिए, अनुराग तड़ाग तथा मनु मंजुल कंज कली में कौन सा अलंकार है? दोस्तों अनुराग तड़ाग, प्रेम रूपी तालाब, प्रेम और तालाब अलग चीज हैं लेकिन भेद रहित आरोप हो रहा है, तो अनुराग तड़ाग में आपका रूपक अलंकार हो गया। मनु मंजुल कंज कली में आपका उत्प्रेक्षा अलंकार हो गया, क्योंकि जहाँ मनु मानो जानो जनहु आया वहाँ पर उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। अब दोस्तों प्रश्न तीसरा देखिए, दिए गए संस्कृत गद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। पाँच अंक का प्रश्न है, दो अंक संदर्भ के लिए और तीन अंक हिंदी अनुवाद के लिए है। तो सबसे पहले देखिए जल्दी से, ऐसा नगरी भारतीय संस्कृतेः संस्कृत भाषायाश्च केन्द्रस्थलमस्ति इत एवं संस्कृत वाङ्मयस्य संस्कृतस्य आलोकः सर्वत्र प्रसृतः। मुगल युवराजः दारा शिकोह अत्रागत्य भारतीय दर्शन शास्त्राणाम् अध्ययनम् अकरोत्। स तेषां ज्ञानेन तथा प्रभावितः अभवत् यत् तेन उपनिषदाम् अनुवादः पारसी भाषायां कारितः। तो दोस्तों सबसे पहले यह जान लीजिए किस पाठ से है, वाराणसी। आपको याद आ गया होगा, संस्कृत खंड का सबसे पहला पाठ है वाराणसी। तो आप लिख देंगे संदर्भ कि प्रस्तुत संस्कृत गद, संस्कृत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड से वाराणसी नामक पाठ से अवतरित है। इसके बाद हिंदी अनुवाद इस तरह कर देंगे कि यह नगर भारतीय संस्कृति और संस्कृत भाषा का केंद्र स्थल है। यहाँ की संस्कृत साहित्य और संस्कृति का लोक सभी जगह फैला हुआ है। मुगल युवराज दारा शिकोह यहाँ आकर भारतीय दर्शन शास्त्र का अध्ययन किया। वह इसके ज्ञान से इतना प्रभावित हुआ कि इसके उपनिषदों का अनुवाद पारसी भाषा में कराया।
अथवा करके देखिए दोस्तों, मानव मानव जीवनस्य संस्करणं संस्कृति अस्माकं पूर्वजाः मानव जीवनं संस्कर्तुं महान्तं प्रयत्नम् अकुर्वन्। ते अस्माकं जीवनस्य संस्करणाय यान् आचारान् विचारान् च आदर्शयन् तत् सर्वम् अस्माकं संस्कृतः। तो दोस्तों यह पाठ है भारतीय संस्कृति से। किससे? पाठ का नाम है भारतीय संस्कृति है। इसके बाद संदर्भ लिखने आपको बता ही दिया, हिंदी अनुवाद सीधे बता देता हूँ कि मानव जीवन के संस्कार ही संस्कृति हैं। हमारे पूर्वजों ने मानव जीवन को संवारने के लिए महान प्रयास किया। उन्होंने हमारे जीवन को संवारने के लिए जो आचार विचार और आदर्श प्रस्तुत किया वह सब हमारी संस्कृति है। प्रश्न चौथा देखिए दोस्तों, दिए गए संस्कृत पद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। ये भी पाँच अंक का है, दो अंक संदर्भ के लिए और तीन अंक हिंदी अनुवाद के लिए, इस तरह से पाँच अंक निर्धारित है। तो देख लीजिए सबसे पहले, मानम हित्वा प्रियो भवति, क्रोधम हित्वा न सोचति, कामम हित्वा अर्थवान भवति, लोभम हित्वा सुखी भवेत्। तो इस पाठ का नाम है दोस्तों जीवन सूत्राणी। तो आप लिखेंगे प्रस्तुत संस्कृत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड से जीवन सूत्राणी नामक पाठ से लिया गया है। इसके बाद हिंदी अनुवाद करेंगे कि मनुष्य अभिमान को छोड़कर प्रिय हो जाता है, क्रोध को छोड़कर शोक नहीं करता है, कामना को छोड़कर धनवान हो जाता है और लोभ को छोड़कर सुखी हो जाता है। अथवा करके है, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत्। तो दोस्तों इस पाठ का नाम है भारतीय संस्कृति। आपका संदर्भ लिखने पता ही है, हिंदी अनुवाद बता देता हूँ कि सभी लोग सुखी हों, सभी लोग निरोग हों, सभी का कल्याण हो, कोई भी दुख का भागी न हो। अब प्रश्न पाँच देखिए दोस्तों, अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक का उत्तर दीजिए। तो दोस्तों हर जिले का अपना अपना अलग अलग निर्धारित खंड काव्य है। आप अपने विद्यालय के टीचर से पूछ लेंगे कि आपके ज़िले के लिए कौन सा खंड काव्य निर्धारित है और उसी को आप तैयार कर लेंगे। जैसे यहाँ पर हमारे ज़िले के लिए दोस्तों सोनभद्र के लिए ज्योति जवाहर खंड काव्य है। तो देखिए ज्योति जवाहर खंड काव्य की कथा वस्तु संक्षेप में लिखिए या ज्योति जवाहर खंड काव्य के आधार पर जवाहरलाल नेहरू का चरित्र चित्रण कीजिए। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर एक चीज़ महत्वपूर्ण बता दूं कि आपका जो भी खंड काव्य हो उसके नायक का चरित्र चित्रण जरूर तैयार कर लीजिएगा। यह प्रश्न आपको एग्जाम्स में ज़रूर दिखेगा। यह तीन अंक का प्रश्न आएगा, दो होंगे, दोनों में से कोई एक करना है। जैसे ज्योति जवाहर के दो प्रश्न है, हर खंड काव्य के आपको दो प्रश्न मिलेंगे, आपका जो है दोनों में से कोई एक का उत्तर दे दीजिएगा।
अब दोस्तों प्रश्न छह देखिए, दिए गए लेखकों में से किसी एक का जीवन परिचय लिखते हुए उनकी एक प्रमुख रचना का उल्लेख कीजिए। पाँच नंबर का प्रश्न है, तीन नंबर जीवन परिचय के लिए और दो नंबर रचना पर मिल रहा है। तो देखिए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जयशंकर प्रसाद, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, तीनों जीवन परिचय बहुत महत्वपूर्ण है परीक्षा के लिए, तैयार कर लीजिएगा। प्रश्न छः में आपका जो प्रश्न छः का क में लेखक का जीवन परिचय और प्रश्न छः का ख में कवि का जीवन परिचय लिखना है। ये भी पाँच अंक का प्रश्न है। जैसे यहाँ विकल्प है आपके सामने गोस्वामी तुलसीदास, सुमित्रानंदन पंत और महाकवि सूरदास, तीनों में से किसी का एक का आप लिख दीजिए। प्रश्न सातवां दोस्तों, अपनी पाठ्य पुस्तक से कंठस्थ कोई एक श्लोक लिखिए जो इस प्रश्न पत्र में न आया हो। एक श्लोक लिखना है, लेकिन कौन सा श्लोक जो इस प्रश्न पत्र में न हो। तो दोस्तों इसलिए आपको कम से कम दो तीन श्लोक याद कर लेने हैं ताकि प्रश्न पत्र में अगर आए तो आप दूसरा वाला लिख पाएँ। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं, मरणम मंगलम यत्र विभूति सच्च यत्र भूषणम कौपीनम यत्र कौशयम सा काशी केनोपमायते, तो आपको दो नंबर मिल जाएगा। अब प्रश्न आठ है दोस्तों, निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर संस्कृत में दीजिए। भारतीय संस्कृति मूलम किम अस्ति, भारतीय संस्कृति के मूल में क्या स्थित है? तो विश्वस्य सृष्टा ईश्वरम एक एव, यानी विश्व का रचयिता ईश्वर एक ही है। इति भारतीय संस्कृति मूलम अस्ति, यह भारतीय संस्कृति के मूल में है। पुरुराजः कः आसीत्? तो दोस्तों पुरुराजः भारतस्य एक वीरः नृपः आसीत्, पुरुराज भारत का एक वीर राजा था। चंद्रशेखरः कः आसीत्? चंद्रशेखरः चंद्रशेखर देशभक्तः आसीत्, चंद्रशेखर देशभक्त था। वीरः केन पूज्यते? तो दोस्तों वीरः वीरेण पूज्यते, वीर की पूजा कौन करता है? तो वीर की पूजा वीर ही करता है। अब प्रश्न नौ दोस्तों, निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध लिखिए, जैसे पर्यावरण संरक्षण के उपाय, आतंकवाद कारण एवं निवारण, जनसंख्या लाभ हानि, नारी सशक्तिकरण। अपनी रुचि और सुविधा के अनुसार निबंध भी लिख दीजिएगा। निबंध नौ अंक का आता है। तो दोस्तों यह रहा वर्ष 2024 का हिंदी मॉडल प्रश्न पत्र। आपको कोई प्रश्न आए या न आए, एग्जाम्स में उसका उत्तर चाहे जो कुछ है लिखना जरूर है, क्योंकि पॉजिटिव मार्किंग होती है। अगर आप गलत भी लिखते हैं तो भी आपको उस पर नंबर दिया ही जाता है। तो दोस्तों परीक्षा के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।